नमस्कार दोस्तों मैं अंकुर उपाथियाई स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल शेर मार्केट एनालिसिस में दोस्तों चार को स्टॉक्स के बारे में बात करने वाला हूँ आप सभी के साथ सबसे पहले टाटा पावर टाटा स्टील और कल किन किन स्टॉक्स के रिजर्ट्स आने हैं वह कलेंडर आपके साथ शेयर कर दूँआ अदानी एंटरप्राइज बहुत इंपोर्टेंट है कल के लिए सबसे पहले मैं आपको बता दूँँ आज अदानी गुरूप में एक शार्फ फॉल आया था मैंने वीडियो शूर करी आराओ करीब मैंने आपके साथ वीडियो अप्लोड करी थी तब मैंने आपसे समझ नहीं आ रहे हैं लेकिन उसके बाद दीरे दीरे चीजें सामने आई अभी आपके साथ शेयर करूँआ और यह जो आज गिरावट है केवल आपके लिए एक ट्रेलर है अगर कल जो मैं बोलूँ आ कल के बजार में जिसमें बड़ी तेजी आ सकती है रिजल्ट के दमपर टाटा कैमिकल दोस्तों इस कंपनी के जो नंबर है वह बहुत ही तंगड़े आई तेकि बजार का मानना था मार्जिन बढ़ेंगे कामकाजी मुनाफ़ा बढ़ेगा बट नेट प्रॉफिट नहीं पचास सकतर परसेंट ऊपर चला गया है कंसॉलिडेटेट प्रॉफिट एर और यर बेस पे 463 करोड़ के सामने 711 करोड़ा रहा है मतलब अनुमान था कंपनी अराउंड लगबग 360-360 करोड़ का प्रॉफिट पोस्ट करेगी और कंपनी ने कर दिया 711 करोड़ का तो यह एक तेजी का केंडिडेट बनता है कल गिरावट की बात करें तो पैट्रोनेट LNG का स्टॉकर मुझे लगता है कल क्रेश होना चाहिए 2-3 परसेंट तो में गिरना चाहिए क्योंकि नंबर बहुत खराब है इसके बाब जूद अगर नहीं कर रहा है कंपनी के मार्जिन 10.62 परस सर नंबर है अब आते हैं कल के रिजर्ट कलेंडर पर रिजर्ट कलेंडर में एक नाम को अब बात करहा है वर Tata Power टाटा पावर के बी कल नंबर आने वाले है पहले मैं बैंक अपने नंबर पेश करेगा, ब्लू स्टार, एंग C8 के नंबर देखने वाला बात होगी, क्योंकि भीया, आज MRF ने जो नंबर पेश करें है, बहुत तंगडे नंबर पेश करें है, उसके दम पर स्टोक भी भागा है, और ये पहला इस्टोक होने वाला है, तो एक लाग का मार्क टच करने वाला है, ठीक है, तो C8 के नंबर देखने वाली बात होगी, हाला कि आज C8 MRF से जादा बागा है, 7.68% बागा है, तो इसके नंबर देखना होगा, TVS Motors अपने नंबर पेश करेगा, और Vinyl Chemicals के भी नंबर आएंगे, Nifty से HDFC के भी नंबर आते हो दिखेंगे, आगे बात करें तो Punjab Chemicals के नंबर आएंगे, IDFC के नंबर आएंगे, IDFC First Bank के तो तंबडे आएंगे, IDFC के देखना होगा कैसे आएंगे, Adani Enterprises के नंबर आने वाले हैं कल, तो कल ये बहुत important है, इसके बारे में डीटेल में और शेयर करूँगा, तो Adani Enterprise अपने नंबर पेश करेगा, Tata Power के भी नंबर आने वाले हैं, इस पर भी डीटेल में बात करेंगे, Ratan India Power के नंबर आएंगे, First So Solutions के नंबर आएंगे, Rane Engine के नंबर कल के सेशन में आते हूँ दिखेंगे, Mind Space Business के नंबर कल के सेशन में आते हूँ दिखेंगे, और बात करें आपके साथ तो Bombay Dime जो आज क्रेश हुआ है, क्योंकि Wadia Group का एक आपका जो गो फर्स है, वो क्रेश होता हुआ, क्योंकि Wadia Group करता हूँ दिखेंगे तो इसके चक्कर में यह भी आज गिरेंगे, तो यह कुछ बड़े नंबर हैं जो आते हूँ दिखेंगे, अब आते हैं हम अपने दो स्टॉक्स, तीन स्टॉक्स के बारे मारे मारे सबसे पहले बारे में बात करेंगे, दिखेंगे कल रिजल्स आयते हैं, रिजल्स मार्केट के अनुमान के साब से बहुत अच्छे आयते हैं, इस टॉक में पोजीशन है बने रहे हैं, मैंने कल भी कहा था कि रिजल्स रियक्शन नहीं देता है रिजल्स पे और वैसा ही हुआ, इस टोक फ्लेट बंद हो गया, मुझे लगता है बने रहना चाहिए, आपके लिए 114 और 120 रुपे भी आने वाले समय में आता हूँ अधिक सकता है, मैंने विडियो शेयर करी थी, फिर भी मैं एक बार दुबारा, शेयर कर देता हूँ, जो इनके और अधानी टोटल गैस के आधी अधानी चीशन रिजल्स के साथ आई धी और इनका नाम भी आपके साथ अगर मैं शियर करूँ तो मिस्टर शा धन धारिया नाम है इनका तो इन्होंने क्या है कि अदानी टोटल गैसे ऐसा ओडिटर रिजाइन दे दिया है और यही जो है अदानी एंटरप्राइजेस के भी ऑडिटर है तो अब बजार को लगा कि मेभी अदानी एंटरप्राइजे जब नंबर आएंगे तो यहां पर ऐसा आएगा कि इन्होंने अदानी एंटरप्राइजेस से भी रिजाइन दे दिया है लेकिन अदानी टोटल गैसे दिया है वो मार्केट को बरदास हो गया लेकिन अदानी एंटरप्राइज एक बड़ा नाम है और और ऑडिटर का लिए है या नहीं दिया है तो नेहीं दिया है तो सब नॉर्मल है और आपके साथ शेयर कर दिया है अब टाटा पावर ।ो सबसे पहले तो मैंने इसमें 205 रूपे तक का टेक्निकल पेसिस पे आपके साथ तागेट दिया था वह निकलेगा तो बड़ी तेजी बनेगी 205 निकाले के टिकता है तो 212 रुपे तक की चरनी होगी otherwise long term का चार्ट देखो तो एक trend line है जिसके उपर अभी तक नहीं निकला है stock continue lower lows लगा रहा है तो trend line का breakout अगर खल दे दिया तो फिल long term के लिए खरीद लेना और stock को आराम से portfolio का पार्ट बना लेना तो यह में तरब से आपके लिए video hope आपको समय पुसंद दौन आयों कि thank you so much for watching this video have a great day guys